नमस्कार दोस्तों स्कोलर केंपस में आप सभी का स्वागत है जैसा कि में मारा लाश्ट वीडियो आप लोगों ने देखा होगा जिसमें CI पार्ट वन में आपको कुछ बेसिक कोश्चन्स कराए गए थे तो उसी सीरीज में आगे जो आपके सामने CI पार्ट वा रहा है जिसमें कुछ बेहतरीन कोश्चन्स आपके लिए डाले गए हैं जो हाल फिलाल के एक्जामस में भी देखे गए हैं और सभी के सभी कोश्चन्स जिए एक्जामिनेशन में आए हुए है तो आईए आज की क्लास के सुरुवात करते हैं कुछ कोश्चन्स के साथ तो CI के बारे में मैंने आपको लाश्ट वीडियो पिछली क्लास में बताया था कि किस प्रकार से जो है CI के अंदर ब्याज के उपर ब्याज लगता है और किस प्रकार से इसके अंदर ratio का concept work करता है कि जो एक साल का ratio अगर पहले और दूसरे साल का होगा वही दूसरे और तीसरे साल का होगा वही ratio तीसरे और चोथे साल का होगा इसी प्रकार से अगर दो-दो साल का gap बन जाए तो इसी प्रकार से रेशो आगे चलता जाता है जिस प्रकार से मैं एक बार थोड़ा सा रिवाइस करा देता हूँ आपको किमान नहीं जाए यादी कोई किसी से एक अधार रुपे अगर लेता है और ब्याज का दर अगर 10% है तो पहले साल के अंदर वो कितना हो जाएगा ब्याज 100 होगा सेकंड येर में वही ब्याज 10% लगकरके 110 हो जाएगा उससे अगले साल में वो 121 हो जाएगा C.I. के अंदर योगि C.I. के अंदर ब्याज पर ब्याज लगता है इस वज़े से यह ऐसा होता है तो यहाँ पर आप साफ साफ देख पा रहे होगे पहले और दूसरे शाल की जो ratio है P.I.E. की ये कितनी आ रही है? 10 ratio 11 आ रही है इसी प्रकार से इसकी और इसकी निकालोगे तो ये भी कितना आएगा? 10 is to 11 आएगा ठीक है जी? तो ये ही मैंने आपको पहले ही बताया था तो इस प्रकार से इसमें ratio का concept आगे दीरे-दीरे काम करता है तो आगे चलिए हम सवाल की और चलते है देखेगे ये आए आए आपके सामने सवाल नंबर 1 इसमें आपको ये बताया गया है In how many years will a sum of rupees 800 at 10% per annum compound interest compounded semi-annually compounded semi-annually becomes rupees 926.10 यानि कि 800 रुपे जो है अर्दवार्षे की ब्याज की दर से चक्रवर्दी ब्याज की दर से कितने सालों में 10% की अगर rate of interest हो वो 926 दशमलव 10 रुपे हो जाएगा तो यहाँ पर अगर याद हो पिछली क्लास में आपको बताया गया था कि अगर rate 10% है rate 10% आपको semi-annually दिया गया पर annum दिया गया तो यहाँ पर अगर half yearly यह होगा तो ब्याज की दर कितनी हो जाएगी 5 क्योंकि 6-6 महिने पर ब्याज लिया जाएगा अगर यह पांच परसेंट हो जाएगा तो इस पांच परसेंट को अगर हम फ्रेक्शन में ब्रेक करें तो यह होगा अगर मैं इसकी रेशो अगर निकाल रात में अलग से तो आठ सो और नो सो चब्विस दशम्लव दस इसकी रेशो कितनी आई कि देखो या पॉइंट से अटेगा तो दो जीरो यहां लग जाएगा तो दो जीरो यहां लग इसकी कट जाएगा यहां पर तो यह आएगा 8000 रेशो 9261 ठीक है जी तो यहां से हमें पता चल गया कि इसकी रेशो जो यह देख अगर आप देख रहे हो तो यह 20 की क्यूब होता है और यह 21 की क्यूब होता है ठीक है जी यानि कि एक साल के अंदर यह 20 से 21 हुआ है और हमें इसको क्यूब पर लेके जाना होगा तो मुझे इसकी क्यूब करनी पड़ेगी यbon इंडी और एक्इस की नहीं एकति अब इस प्यूर का मतलब यह हो गया तीन इसमें लैप लग एंग पुले पूरा है यहं पर तीन बार तीन बार है तीन बार जो हुआ जा रहा है हो हर चेया मंत इसका मतलब आँसर आगया आपका डेढ श.अइए पर आपको यहां पर आपको यह ध्यान रखना होगा जहां से इसकी पावर बंती हो ठीक है कि अब आते हम अगले सवाल की ओर हमारा अगला सवाल कोशन नमबर टू कि वह अच्छा कोशन है यहां पर यह बोला गया है हमें कंपाउंड इंट्रेस्ट पाइंड करना है 12000 रुपे पर ब्याज की दर 12 प्रतिशत दी गई है और 15 महीने के अंदर निकालना है और इसका मतलब यह होता है कि हर 5 महीने के बाद आपसे लिया जा रहा है तो 15 महीने अगर उसको पंद्रा महीने के अंदर ब्याज लेना है इंट्रेस्ट उसको क्रिएट करना है तो इसका मतलब यह है कि हर 5 महीने के बाद यानि 5 13 मंथ और 10 मंथ और 15 तीन बार वह ब्याज लेगा तीन बार वह इंट्रेस्ट लेगा तो अगर एक साल का ब्याज हमें पता है कि पूरे एक साल बे कितने का ब्याज लेता है बारा परसेंट का लेता है अगर पूरे एक साल का ब्याज बारा परसेंट का होगा तो हमारा बारा महिने का भी बारा परसेंट यानि कि एक महिने का कितना हो जाएगा एक मंत का हो जाएगा हमारा एक परसेंट अगर एक मंत का एक परसेंट है तो पांच मंत का कितना हो जाएगा जी पांच मंत का हो जाएगा पांच परसेंट की ब्याज की दर होगी अगर वो पांच पांच महीने के इसाथ से ब्याज लेगा दो ठीक है अगर ये पांच परसें में 21 by 20 इस 1 by 20 को अब तीन बार उसने ब्याज लेना तो पहली बार में कितना हो जाएगा पहली बार रेशो बनेगी 20 और 21 की और दूसरी बार में जब इसकी हमें कि यहां पर आजाएगा 21 की अभी अभी हमने पड़ा बताया मैंने कि 20 की क्यूब होती है आठ हजार और 21 की क्यूब होती है 9261 तो यह रेशो होगी उसके बीच की तीन साल के बाद अगर कंपार्विट 5 मन्त ली होगा लेकिन यह आठ हजार ना दे करके कितना दे रखा है बा यहां पर यहां पर यहां से रेशो बनाए जाए तो तीन जीरो से तीन जीरो कैंसल कर सकते हैं और यहां से रेशो बनेगी जिस को हम लिख सकते हैं 3 by 2 3 by 2 लिख सकते हैं तो यहां पर बारास एकसर ट्रेशो में आ रहा है तो बारास एकसर स्ट्को मॉल्टिप्लाई करदेंगे घ्री भाई तू से रिवाय तू से जयते ही हम इसको मुल्टिप्लाई करेंगे तो यहां पर एगा ती आठ साथ और थी और इसको हम कर देंगे दो से डिवायर दो से डिवायर करेंगे तो तू बंदा यहां पर सवाल में हमने क्या सीखा हमने यह बात सीखिए ध्यान से कि 15 मंत का ब्याज निकालना है और हमें कंपाउंट फाइफ मंत ली दिए अगर कंपाउंट फाइफ मंत क्ली दिया गया तो आपको हर महीने का पहले तो इंट्रेस्ट कि तना बनेगा यह आपको नहीं कर सकते फिक है जी बहुत अच्छा कोर्षन है अब आता है हमारे पाउप developers इस सवाल में यह है कहा गया है the compound interest on rupees 2000 in two years if the rate of interest is 4% per annum for the first year and 3% per annum for the second year सवाल में ये बोला गया कि हमें compound interest find करना है 2000 रुपे पर दो सालों के अंदर पहले साल की ब्याज की दर है 4% दूसरे साल की ब्याज की दर है 3% ठीक है जी पहले साल की 4% दूसरे साल की 3% अगर पहले साल की 4% है तो कोशन को करने के बहुत से तरीके लेकिन हम कोशन को डाटा के नुसर करेंगी कि हमें डाटा किस प्रकार कर दिया तो अगर हम यहां पर देखे कैलकूलेशन बहुत इजी है अगर 2000 रुपे पर पहले साल में 4% का ब्याज ने तो कितना मिलेगा 80 रुपे मिलेगा कि और वह फिंशिपल कितना हो जाएगा मॉंट उसका दो हजार असी हो जाएगा पहले साल के पाद इस पहले साल के बाद फिर दुबारा अगले साल में कितने का ब्याज लगता है तीन प्रतिशत का ब्याज लगता है अब 2080 का 3 प्रतिशत निकालेंगे तो यहां पर 208 उसके बाद बेज अब 2080 में 12.4 जोड़ेंगे तो कितना जाएगा 2080 और 60 140 2140.4 142.4 यानि कि जो 2000 रुपे थे ये दो सालों बाद इतना हो गया ये पैसा अगर दो सालों बाद ये पैसा इतना हो गया तो इंटर्श्ट कितना मिला उगा उसको 142 रुपे और 40 तो हमारा आंतर आ गया 142.40 ठीक है जी तो सवाल हमें किस मैथड से करना यह डिपेंड करता है सवाल के डाटा पर तो हमें एक्जामिनेशन में बैटने समय इस चीज का ध्यान रखना है कि हम कोश्चन को किस अपरोच से ले करके जाएं कि जिससे हमारा कोश्चन कम से कम समय मे आपको सवाल उसी अपरोच से करना यहां तो एक्जाम में कोश्चन किसली फैसा दिया गया और और आपको सवाल उसी अप्रोच से करना पड़ेगा जैसा आपको डाटा दिया गया है तो इस चीज का धियान रखेंगे अब हमारे सामने आता है सवाल नंबर चार ठीक है बहुत अच्छा सवाल है इस सवाल के अंदर यह बोला गया है सब्सक्राइब करें ड्रीनिन्स गौाइब करेंगे को निकालना है इसको क्वाटर ली कर लेंगे फिर प्राहट के अगर साल के अंदर्या और याता हैं कि साल में चार बार ठीकात्र के अंदर ब्याज की दर इस般 है अगर एक साल के अंदर ब्याज की दर 20% होगी और मुझे 3 मंत में बताना है कि 3 quarterly में कि 3 मंत में ब्याज की दर कितना होगा तो इसके साल के कितने हिस से होगे 4 part होगे 3-3 निसाब से तो हम सीधे सीधे 20% को किस से रिवायड कर सकते है 4 से तो यानि कि तीन मंत में ग्याज किदर होगी 5 पर्टीशत 5 परसेंट कितना होगा 5 परसेंट अब आप से यही तो पूछा गया है कि इसमें इंटरस्ट मिलेगा तो 5 परसेंट का मतलब यह होता है 1 by 20 एक साल के अंदर एक कॉटर के अंदर शोरी 20 से 21 मांथ के अंदर 3 बनेंगे अगर 3 बनेंगे तो सीधे सीधे रिश्वाम कर देंगे इसका जनि बीस की क्यूब जो है कितना हो जाएगी 21 की क्यूब हो जाएगी यानि कि 8000 की रेशो बन जाएगी 9261 के साथ अब हमसे पूछा गया इंटरेस्ट पूछा है तो यहाँ पे देखें आपको इंटरेस्ट कितना मिल रहा है 1261 का लेकिन यह 8000 ना होकर के वैल्यू कितनी है यह 16000 है इसका दो गुणा है तो ब्याज भी कितना हो जाएगा 1261 गुणा में 2 21 कम 2, 6 दिनी 12 का 2 एक उपर गया, 2 दिनी 4 और 5 और 2 एक तम 2 यानि 2522 आपका आंसर आ गया 2522 आपका आंसर आ गया ठीक है जी? तो यह हमारा सवाल नंबर 4 था जिसमें आपको quarterly के बारे में बताया गया है quarterly, semi-annually compounded 5 monthly, compounded 8 monthly यह बड़े common है जो paper में आजकल आ रहे है ठीक है? अब हम सबते हैं अपने सवाल नंबर 5 की ओ इसमें यह बोला गया है कि 8000 रुपे पर यदि 15% ब्याज की दर हो तो 2 साल और 4 महिने का ब्याज क्या होगा यदि component annually करना हो compounded हमें annually करना compounded annually करते हुए मुझे 2 साल और 4 महिने का ब्याज निगालना है कितने पर 8000 रुपे ठीक है? तो ब्याज की दर 15% है अगर ब्याज की दर 15% हो 15% का मतलब होता है 3 बटे में 20 3 बटे में 20 होता है है रो यह तीन बंटे में वीश है तो इसका मतलब ये एं पहले साल में वह पैसा कितना हुआ 20-23 हूं उससे अगले साल में भी दूसरे साल में भी भी से 20 forever होता हुआ हमेशा जब under irus Oxfait को ना करना तो creator देते दे लेकिन 2 साल की तव हिसाब किताब बन गया लेकिस फूर मंत का क्या हिसाब किताब बनेगा यह फोर मंत का मैं क्या हिसाब किताब बनाया जाए तो अगर पूरे साल के अंदर 15% का ब्याज ले रहा है तो चार महिने का कितना लेगा 15 को 3 से डिवाइड कर देंगे यानि की 5% सीधा इसाब तो और 5% को हम क्या कह सकते हैं एक बटा बीस यानि की चार महिने के अंदर वो कितना हुआ है बीस से 21 हुआ है बीस से 21 हुआ है अब यहाँ पर हमें पता चल गया यह पहले साल यह दूसरा साल वे चार महिने का तो यहां से गुना करेंगे तो यहां से आएगा आट अठीक है जी यहां पर 23 को 23 से गुना करे हमें ठीक है किस से गुणा करने के ज़्यादा बैटर है कि बीस और एक से गुणा कर दिया जाए यहां पर वीक्स नोजनी माँप थाएगा Siya Firman लगा 1101ीजानि कि वह पैसा जो है आठ और से इतना हो जाएगा अब पैसा वास्तिव में कितना था पैसा तो वास्तिव में इतना ही अठ जाएगा यानि कि इस आठ अजार रुप्य के बेजो अमाउंट इतना हो गया तो interest कितना होगा इसमें से स्को माईनस कर देंगे जयते ही इसको से माईनस करेंगे हमार onion Alright तीनाजार एक सो नौ रुपे तीनाजार 9209 तो यहां पर हमने ये सीशी कि कि यदि हमारे पास दो साल 4 महीं ने आ जाए चाहे 2 साल 8 महींने आ जाए चाहे 2 साल 6 महींने आ जाए चाहे 2 साल 10 महींने आ जाए आपको ध्यान इस चीज़ का रखना है कि हमें जितने time कब interest बोला गया है हमें उसी हिसाब से rate of interest को set करना पड़ेगा question को करने के लिए ठीक जी तो यहां पर आप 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 अगले सवाल की ओर चलते हैं देगे आपके सामने ये अगला सवाल आ गया है ठीक है जी सारे के सारे सवाल जो आपके पूस्चन्स जो है एक्जामिनेशनस ने कही न कही आए हुए है और बहुत ही बढ़ियां कोश्चन्स आपके लिए आप सिलेक्टर के लाए गए है ठीक है तो यहां से आप वीडियो को जरूर देखे उसको लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें ठीक है ताकि जादा से जादा बच्चों को इसका फाइदा मिल सके ठीक है अब आता च् अब पűठा यह कि कितने समय में यही पैसा जो है कितना हो जाए आथ्गुना हो जाए अपने आपका एट सेम रेट पोटेस्ड तो यानि कहने का मतलब यहकि एक से पैसा हो रहा है दो कितने सालों में चार सालों में यह एक से कितने सालों को यह पता करना है तो हमें पता होना ची कि आठ जो है कितना होता है दो का क्यूब होता है तो यानि कि यहां के यहां तक पहुचने में हमने क्यूब करा उसको यानि कि तीन लैप लगे हुए चार साल चार साल और चार साल तो इसका मतलब यह हो गया कि जो चार साल के अंदर 2 गुना होता है तो 2 की पावर 3 कितने साल में हो जाएगा तो 4 गुना 3 यानी की 12 साल एक 4 गुना 3 यानी की 12 साल यहीं तो मैंने आपको अभी ठोड़ी धर पहले बता यह जितने जो Compound Interest के या जो इस रे सो है किस प्रकार से व्रक है यह चार साल के अंदर हो रहा है तो इसके 2 की क्यूब इसका तीन गुणा यानि कि तीन time में होगा यानि चारती है 12 साल आपका answer आ ठीक है तो अब आपके सामने आता है सवाल number 7 यह भी कुछ इसी प्रकार का सवाल है जिहान से देखेंगे सवाल को हम कैसे हमें यह सबार करना है तो चलिए देखते हैं कि असम आफ मनी कि बिकम्स 25 टाइंस ऑफ इट्सेल्फ इन स्वाइक लिए 25 गुना हो जाता है पांस सालों में और 36 गुना होता है साथ सालों में ब्याज किदर होगी कुछ तो में रेट ओफ इंट्रेस्ट फाइंड करना है ठीक ह चका जिलएजी तो यहां पर हम यह देख पा रहें कोश्चन के अंदर की 25 गुना होता है पाँच सालों में और उत्षतिस गुना होता है वो 5 सालों में तो यहां आख स्वेर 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 रूट आएगा पांच मुद्ध आया एक अगर दो सालों kayak 25 में है उपर इंदर कितना हो पूछ रहा है तो एक राम台 आखर वहाँ आजाना होता है इसके आपके यानि पांच से छे हो गया है वह यानि कि एक का इंटरस्ट मिल रहा है कितने पर पांच में और गुणा में सो यही तो पूछ रहा है तो आंसर कितना जाएगा 20 परसेंट आंसर कितना आ जाएगा आपका 20 बहुत बढ़े हैं कुछ रही है कि कल को यहां पर ऐसा भी हो सकता है कि तीन साल का गैप दे दिया जाए अगर तीन साल का गैप दिया जाए गो तो है आपको च्यूब रूप करना पड़ेगा सवाल के अंदर ठीक है यहां पर अगर दियान से देखा जाए तो एक तो छे साल है और एक नो साल है ठीक है तो छे साल में वो कितना होता है अठारा अजार और नो साल में कितना होता है वो 27,000 जीरो से जीरो कट गए यह तीन जीरो कट गए अब यहां पर अगर रेशो निकाला जाए इसका तो रेशो कितना आ रहा है दो से तीन रेशो कितना रहा है दो से कितना हो जाता है यह तीन हो जाता है अगर यह दो से तीन हो रहा है तीन सालों में अगर यह 2-3 हो रहा है तीन सालों वेधियान से सूना इस बात अगर तीन सालों में दो से 3 हो रहा है तो च्छे शाल में यह कितना हो जायेगा कैसे किर यह तैम का दो गुना कर दीच आए तो इसका स्क्वेरों 3 साल है इसको हमने 2 गुना कर दिया 6 साल 4 और 9 वन गया था नहीं थयुक्तfon North क्योंकि यहां पर 6 से 9 साल दिया हुआ है अब मुझे 6 साल कि रहखो पता चलगी अगर मुझे 6 साल किने जहां से सिरुवाहित होई था तो प्रिंसीपल से लेकर कर के यहां 6 साल तक की रेशो कितनी है अमांट की चार और नो की है अब यह जो है नो की वैलू तो हमें पता है कोशन में कितनी दे रखी है नो की वैलू 18,000 है अगर नो की वैलू 18,000 है तो यह इसका कितना गुना हो जाएगा कितनी हो जाएगा हमारा आठगा यहां यहांट रूपे ज्कूर्ट ह कि हमेशन ऑप वह सकता है कि पांच साल का हमें दो गुना करना पड़ जाए या फिर दस साल का दो गुना करना पड़ जाए तो वहाँ पे भी हमें स्क्वेर ही होगा ऐसा नहीं होगी कि इसकी पावर दस हो जाएगी जिस अनुसार यहाँ पर बैलेंसिंग दी जाएगी उसी अनुसार हमें यहाँ पर काम करना होगा कुशन सवाल नमबर नो सवाल नमबर नो इस सवाल के अंदर देखिया आप क्या दिया गया है आपको सवाल में कहा गया है a sum of money becomes rupees 75,000 in 8 years and rupees 9,000 in 12 years at a certain rate of compound interest यानि 8 सालों में तो 75,000 होती है और 9,000 हो जाती है वो 12 सालों में 12 years में rate of interest होगा कुछ नहीं मालूँ what will be the amount after 16 years अब 16 साल के बाद कितना amount हो जाएगा यह आप से पूछा गया है कि 16 साल के बाद वो पैसा कितना हो जाएगा यह पूछा गया है तो यहाँ पर भी इसी तरीके से काम होगा 8 साल है दूसरा हमारे पास 12 साल है साल में पैसा हो जाता है कि चत्तर हजार पर वही पैसा जो है कि यहाँ पर नब्वे हजार होगा और वही पैसा 12 साल में कितना हो जाता है तो यहां पर अगर इस का गैप देखा जाए तो कितना है जी चार साल तो यहां पर अगर रेशों निकाली जाए तो एक दो तीन एक दो यह पंदरा से कटके हैं पंदरा पंजे पिछ अत्तर और यहां पर पंदरा चिक नब्स है यानि चार सालों के गैप के अंदर उसके बीश का रेशों कितना है पांच और छे का जो रेशों आट और बारा चार सालों का यहां पर होगा तो अगर मुझे सोलवे साल पर जाना होगा अगर मुझे सिश्टीन एर पर जाना होगा तो यह घृक 1 खड colours यहां पर आप 124 पी कितना हो चार साल आप आपश कि वैल्यू को पता है नब 15,000 दे रखियो अगर पांच की वैल्यू आप की 90,000 हो अगर पांच की वैल्यू 90,000 होगी तो आपको छे की वैल्यू फाइंड कर लिए तो एक किया से पांच एकम पांच पांच अठे चालिस और एक अठारा आगा जिए अठारा पंजे नब्ब्बै तो एक यूनिट की वैल्यू तो 16 साल आप पूछा तो 6 को किस से गुना कर देंगे जी 18,000 से जैसे 18,000 से गुना करेंगे तो 108 उसके आगे 3,00 लग जे आठारा चीक 108 108 के आगे 3,00 यहामारा आज्या पर भी हमने उसी रेशो मेतट से इस कुर्शन को टिया जो चार साल की रेशो यहाँ पर है वही चार साल क पांच और छे की रेशो होगी और उससे अगले चार साल होगे पांच और छे की रेशो होगी ठीक है अब आता है आपके सामने सवाल नंबर दस अब इस सवाल को ध्यान से देखें बहुत बढ़िया कोशन है इन बैंक सर्टेन सम ऑफिस डिपोजिटिट एट टैन परसेंट सी आई को टू यर्ज दस परसेंट सी आई पर दो साल के लिए उपैसा दिया गए अब यह कहा गया कि जो दो साल के बाद उसने पैसा छोड़ा उस पे जो इंट्रेस्ट मिल रहा उसको टैन बाइ ट्वेंटीवन टाइम से किसका सुरू के दो साल के सी आई का find the amount which was deposited initially तो सुरुवात में कितना amount उसने डिपोजिट किया था यह हमको निकार हो तो देखें अब सवाल को हम कैसे करते हैं हाथ कर दस परसेंट का मतलब पता होना चपिक वंडाई टेंट अगर 10 परसेंट का मतलबम वन बै टन है तो इसका मतलब यह कि पहले proven currently 10 से कितना होगा वो 11 हो जायेगा तीसरे साल में कितना हो जाएगा यहां पर अगर इसको सो कर दूमें और इसको 110 कर दूम तो यह कितना हो जाएगा 121 क्योंकि अगर 10% की ब्याज किदर है तो हमेशा यही बनेगा पहले साल का सियाई सो दूत्रे का 110 और टीसरे का 121 ठीक है जी अगर 100 पहले साल का सियाई है तो मारा फिंसिपल कितना होगा जी जस पसंट के साब से अगर देखें जो जाएगा एक हजार आएगा क्योंकि इस 1000 का 10% की सो रुपे का ब्याज आ रहा है अब यहां पर सवाल में यह कहा गया है कि जो तीसरे साल का ब्याज तो पहले 2 सालों का 11 बटे 21 है तो पहले यह कटके कितना आ जाएगा 11 बटे किस निया 10 बटे किस है यह गरत लिख दिया मैंने 10 गुना 10 कितना हो गया 100 यानि कि अगर ऐसा नहीं होता तो उसे ब्याज मिलता 121 लेकिन 42 रुपे निकालने की वज़े से उसको ब्याज 121 ना मिल करके A11 बटे किस के ज़ाग से 100 मिल रहा है कितना मिल रहा है उसे؟ 100 मिल रहा है तो यहाँ पर जो यह अंतर आया है 21 का, यह किस वज़े से आया है? यह जो 42 रुप उसने पहले निकाल लिये उसी वज़े से आया है जो यह अंतर किस चीज का है? Compound Interest का है तो यहाँ पर 21 की value किसके बराबर हो जाएगी जो ब्यालिस्तों का ब्याज होगा 10% का उसके इसाथ को जाएगी अब ब्यालिस्तों का 10% कितना होता है 420 यानि 21 की value कितनी हो गई जी 420 हो गई यानि एक unit की value हो गई हमारे पास 20 अगर एक unit की value हमारे पास 20 है सब्सक्राइब सब्सक्राइबद点 उस लैट पिन्सिपल हमने सुर्वात में क्या लेट किया था हजार तो हमारा अंसर इतना हो जाएगा जी बीस हजार जाएगा अंसर नहीं मैं पर हमने प्रेशुन को कैसे सुर्ष करी हमने हाफ पहले रिभाग है इसके बाद हमने पिछर साल का कितना रेश लाए खार अब आते हम अपने अगले सवाल की ओर सवाल नंबर 11 इस सवाल के अंदर यह बोला गया है अधारा सो रुपे वो पैसा दस साल में होता है बीस साल में वही पैसा 6800 हो जाता है तो हमें बताना यह कि 15 साल में वह पैसा कितना होगा तो पहली बात तो यह कि 10 साल के अंदर वह पैसा कितना हो जाता है जी 1800 ठीक है उससे अगले 10 साल में उससे अगले 10 साल में उसना पैसा कितना हो गया पूरे 20 सालों में तो यहां पाच जार आएगा थिक है यानि कि अगर 10 साल की यहां पर रेशो बनाई जाए कि दस साल के अंदर व्याज की रेशो क्या है जिए 185,000 यानि कि 2-0 से 2-0 इधर cancel हो रही है यानि कि 9 ratio 25 कट के ratio कितना आएगा 9 और 25 का इधर से कट जाएगा 2 से काटेंगे 9 और 25 का आएगा अगर 10 सालों की ratio 9 और 25 की है तो 5 सालों की ratio कितनी होगी हमने time का आधा कर दिया अगर time का आधा करेंगे तो इसका square root करना पड़ेगा यानि कि 3 और 5 की 3 और 5 की अगर 3 और 5 की ratio जो है 5 सालों की है तो यह जो 5000 रुपए अगले 10 सालों के लिए इसने दे रखें तो इसमें 15 साल भ कि आएगा तो यह जो 15 साल का जो लैप बनेगा 5000 रुपए का यह भी किस रेशों में बटेगा यह बटेगा हमारा तीन और 5 के ratio में ऐसा ना करें कि सीज़े 5000 का आधा गरा 5000 और सीज़े आंसर निकाल दिया कुछ भी क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट में वैसा हो सकता है इसमें नहीं हो सकता क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है कभी ब्याज में नहीं लगता इसमें तो लगेगा तो यहां पर जो पांच साल की जो रेशो आएगी ना वह आएगी तीन और 5 की तो यहां पर अगर दस से 15 जाएंगे तो भी वही रेशों होगी अब 15 से 20 जाएं कि 5 5 से अब इसको हम पांच जार रुपय को तीन देशो पांच में डिवैड देंगे अगर थी तो आठ की मिली कुतनी यहां पर Hani अगर एक की वैल्यू 625 होगी तो पहले वाले 5 सालों में कितना मिलेगा उसे 625 गुना कर देंगे और 625 को 3 से गुना करेंगे तो 680 या 1825 या निकि दस साल का तो पता है 1800 रुपे उससे अगले साल के कितने हो जाएंगे जब इसको उससे गुना कर देंगे लेकिन उसके मैं सालना है किवल 15 सालों का तो इस 1800 को और इस 1875 को हम जोड़ देंगे तुमारा आंसर आ जाएगा 3675 रुपे तो इस सवाल के अंदर भी हमने उसी कंसेप्ट का यूज़ किया है रेशो में और रेशो में हमने किस प्रकार से देखो दस सालों का नो और पच्चिस बनना था पा पांच जबी तो रेशो बन पाएगा तीन और पांच का पाच्पा सालों का ठीक है अब आता है बार्वा सवाल इस सवाल के अंदर यह कहा गया है दि कंपाउंड इंट्रेश्ट ऑन अ सर्टें सम आफ मनी इन सिक्स यह रुपीज फोर सालों में कितना मिलता है उसे चार पेमिलता है है एंड कंपाउंड इंट्रेश्ट ऑसेंग सम इंट्वेल इयर्स बिकंस रुपीज 9600 देन फाइंट दस्त सम इनि छे साल में तो पैसा चार अजार होता है छे साल में कितना हो रहा है वह चार अजार हो रहा है पर हो रहा है तो 4000 रुपर यहां पर हो गए तो 9600 में से 4 झाल जाएंगे तो कितना बचेगा लोगा तो चाहर जाएंगे तो च्छपंसों बचेगा कि ऐसे यह स्वाइब दुब स्वाइब कि यहां पर अंतर कितना है चे सालों पर अगर साब चाट और रेशो काटके निकाली जाए तो कितनी आएगी 5 जिस 605 फांच औरंतनों की इंट्रेश्ट में हैं हमें समनिकानना ऐगर मुझे समनिकानना है याँ पर फिर उङ फैसाल सुफ़ां का फांच और साथ पांचा है सब्सक्राइव करके और यहाँ का भी कितना होगा पाँ पांच और साथ का ही होग अब यहां पर अज़नी यहां परए हॉनुद कर गया है कि आपको इंटरश्ट दिया गया वैली नहीं दी गयी है तो हिसका मतलब यह है कि अगर यहाँ से यहाँ तक की तक का डियाख देखा जाए ते कि ततन हता नहीं रूब धो उच्ट अगर यह 2000 न वोगी तो मारा अंसर कितना आजाएगा तसल तो मारा आंसर कितना आजाएगा 10 ठीक है यानि यानि कि च्छेते 12 की रेशो 50 तो शुरुआत के नाभी बी रेशो 5 और साथ ही होगा यहां पर इंटरेश्ट कितना मिल रहा उसको रेशो के हिसाब से दो का मिल गाए यह दो की वैल्यू 4 जार के बराबर क्योंकि यहांसे यह तक इंटरेश्ट दे भी रखा आपको ठीक है तो इस question को भी आप अपनी तरफ से कर सकते हो खुदी कर सकते हो यह second year का दिये रखा है fourth year को आपको दिये रखा है इसी प्रकार से ratio बनाएए और ratio बना करके इस question को आप अराम से कर सकते हो ठीक है तो इसको अपने आप ही कर लिजे self do अब आते हम question number 14 की ओर इस question number 14 में भी कुछ इस सरी के गाई है लेकिन question की थोड़ी से language change करी गई है language किस करी से change करी गई है टी पीरिड है दस हजार रुपे जो है आपके 1708 तो डबल जिरो हो जाता है compounded annually in t by 3 years तो 4000 रुपे कितने हो जाएंगे यह पूछ रहा है यानि कि दस हजार रुपे इं t by 3 years तो यहां पर एक जिरो से एक जिरो cancel हो जाएगा यहां पर अब यहां पर हमारे पास कितना आ जाएगा यह आ जाएगा यह आ जाएगा दस और यह आ जाएगा बारा मैंने क्यूब रूट कर दिया डिरेक्ट इसका में और मुझे निकालना किसमें ती वाएग अगर में तैमका का ताइंको ते इंसे डिवैड्य कर रहा हूं अगर टाइमको तिंसे डिवैडproof निपर हैई यहां पर रेशु निकानने के पूछा है तो बारा को भी चार सो से बुना कर देंगे तो इस प्रिकार से मारा आज आ जाएगा चार आजार आठ सो यानि के तालिस सो रुप है यहां कि वहीं कंसेप्ट रिशो वाला अब हमारे सामने आता है कुशन नंबर सिफ्टीन ठीक है बहुत ही अच्छा सवाल है ठीक है पड़ा लोजिकल कुशन है जिहां से सुनेंगे इसमें एक एक शब्त अमने इन्वेस्टेट रुपीश 8000 इन थीन फोर थी यह थीन साल के लिए पैसा देता है कंपाउंड इंटरस्ट पर देता है दा रेट फिंटरस्ट फू यह इस एक्स परसेंट पहले दो सालों के लिए रिट फिंटरस्ट कितना है जी एक्स परसेंट है और आखिर के तीसरे साल का कितना है बीस परसेंट है दा इंटरस्ट रिशीवट बाइन आफ्टर त्री यह इस रुपीश 4 696 तो बताना है रिट फिंटरस्ट फॉर्ट फॉर्स्ट फॉर्स्ट बढ़ी है कोश्चन तो देखिए अभी सवाल को सुरुव तो यहां पर जो है आठ हजार रुपे जो है सीधा सीधा 12696 हो जाते हैं कितने सालों में जी तीन सालों में दो साल सुरू के उसके लाश्ट का एक साल मिलके 12,000 क्योंकि 8,000 और यह आपका प्रिंसिपल 8,000 तो उनों को जोड गया मैंने यानि कि अगर यहां पे देखा इस वाले यह का, इससे एक पहले साल में, एक साल का, एक साल का अपरियोट और फिलिटर्श दे रखा आपको 20%, 20% का मतलब हो गया एक बटा पांच, यानि इस एक साल के अंदर, यह पैसा लाश्ट वाले में कितना हुआ होगा, पांथ से छे हुआ होगा, लिए छे ना होकर 2116 गुना कर देंगे तो 2116 को हमें 5 से गुना करना है तो 2 से उपर नीचे मल्टिप्लाई कर लो कोई दिक्त नहीं है दो से इसको काट दो दो एक कम दो ना जाने का 0 2 15 10 अजा दो आठे, शोला । दस पानवाझ वैया जाएगा 10 518 यानि की हम ने यहां से पीशे हा गय सान , 10558ificar अब यहां पर इस और इसके अंदर कितने सालों का गयप है जी दो सालों का गयप है अब इसके और इसके अंदर कितने का गयप है दो साल का गयप है अब यहां से अगर इसकी रेशो बनाए जाए तो यहां से जीरो से जीरो कट जाएगा यहां से इसको काटेंगे तो कितना आजाएगा यहां पाएगा चार सो रे इसका स्वेरूट 23 होता है अब यहां आते वह यानि कि एक साल में पैसा दो साल में तो इतना हुआ 400 से 530 और एक साल में 20 से 23 तो 20 से 23 होने में 3 डूपर उसने इंटरस्ट के कमाए कितने पे कमाए 20 पे कमाए और गुणा